हाँ स्टूडेंट, आज हम आपको RATIONAL NUMBER find करना इस वीडियो के माध्यम से बताएंगे। टू नंबर्स के बीच RATIONAL NUMBER कैसे फाइंड करते हैं, how will we find the rational number between two rational number. Question number first मैं आपको सॉल्व करा रहा हूं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में है find a rational number between the following. First question है आपका minus one upon three and two upon five. देखिए minus one upon three and two upon five, इसके बीच में आपको RATIONAL NUMBER find करना है। तो देखिए स्टूडेंट, आपको only one rational number find करना हो तो उसके लिए फॉर्मूला यूज कर देते हैं। इसका फॉर्मूला है one upon two in bracket A plus B. A means जो फर्स्ट RATIONAL NUMBER है वो ए की वैल्यू है और जो सेकंड नंबर है वो बी की वैल्यू है। यहाँ लिख सकते हैं ए और यहाँ B. One upon two, A means आपका है माइनस वन अपॉन थ्री और प्लस बी मीन्स है टू अपॉन फाइव। अब देखिए ये फ्रैक्शन है, फ्रैक्शन को एलसीएम लेकर के सिंप्लीफाई करते हैं। थ्री एंड फाइव का एलसीएम आएगा फिफ्टीन, यहाँ लिख दो एलसीएम थ्री एंड फाइव, तो इसका एलसीएम थ्री फाइव जा फिफ्टीन। जब डिफरेंट नंबर होते हैं तो एलसीएम लेते समय उसका मल्टीप्लिकेशन कर देते हैं। अब ये आपका फ्रैक्शन है, फ्रैक्शन को सिंप्लीफाई करने का मेथड स्टूडेंट को आना चाहिए। थ्री का डिवाइड फिफ्टीन में करेंगे तो फाइव बार होगा, फाइव का माइनस वन में मल्टीप्लाई माइनस फाइव प्लस, अब फाइव का डिवाइड फिफ्टीन में करेंगे तो थ्री बार, थ्री का टू में मल्टीप्लाई थ्री टू जा सिक्स, और ब्रैकेट के बाहर one upon two, one upon two, six में से फाइव माइनस कर देंगे तो प्लस का वन, और नीचे आपका लिखा है फिफ्टीन। ऊपर का मल्टीप्लाई ऊपर, नीचे का नीचे, वन का वन में करेंगे तो वन और फिफ्टीन टू जा थर्टी, ये आपका फर्स्ट RATIONAL NUMBER find हो गया। तो ये तो फर्स्ट RATIONAL NUMBER find करने का मेथड है कि आप फॉर्मूला अप्लाई करके और आप फाइंड कर सकते हैं। अब देखिए question number two, four and five, four and five इसके बीच में RATIONAL NUMBER आपको फाइंड करना है, तो वही फॉर्मूला यूज करेंगे। यानी ये formula one RATIONAL NUMBER find करना हो या टू करना हो तो उसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, और इससे ज़्यादा RATIONAL NUMBER find करना हो तो उसका प्रोसेस मैं आगे अभी बताऊंगा। तो इसका फॉर्मूला देखिए, ये ए की वैल्यू, ये बी की value. Applied the formula one upon two in bracket A plus B. One upon two, A means four, B means five. Four plus five ये आपका हो जाएगा nine upon two. That is your answer. Nine upon two ये आपका वन RATIONAL NUMBER find होके आ गया। अब देखिए एक क्वेश्चन नंबर थर्ड, कोई माइनस वाला नंबर ले लीजिए, minus two and minus one, इसके बीच में RATIONAL NUMBER कैसे फाइंड करेंगे? वही ये ए की वैल्यू है और ये बी की वैल्यू है। Applied the formula one upon two in bracket A plus B. One upon two, A की वैल्यू माइनस टू है और बी की वैल्यू माइनस वन है। तो देखिए माइनस टू और माइनस वन, ये माइनस प्लस माइनस ही होता है, ये माइनस साइन इस प्लस साइन को हटा देगा, तो माइनस टू माइनस वन ये माइनस का थ्री हो जाएगा और अपॉन में टू, ये आपका RATIONAL NUMBER find होके आ गया minus two and minus one के बीच में। अब स्टूडेंट क्वेश्चन नंबर फोर्थ आपको करा रहा हूँ। क्वेश्चन नंबर फोर देखिए, find a RATIONAL NUMBER between, find a RATIONAL NUMBER between two upon three and three upon four.
इसके बीच में RATIONAL NUMBER फाइंड करने हैं। तो देखिए कितने RATIONAL NUMBER फाइंड करने हैं आपको बता दूं मैं। आप जो है इसका मेथड देखिए, मैं आपको जितने भी RATIONAL NUMBER आप फाइंड कर सकते हैं वो ट्रिक आप समझिए। जैसे सपोज कीजिए इनके बीच में आपको फाइव RATIONAL NUMBER फाइंड करने हैं। Find the RATIONAL NUMBER five between two upon three and three upon four. इसका प्रोसेस देखिए। सबसे पहले टेकिंग एलसीएम, टेकिंग एलसीएम यानी थ्री एंड फोर का एलसीएम आएगा ट्वेल्व, क्योंकि थ्री और फोर डिफरेंट नंबर हैं तो ऐसी कंडीशन में मल्टीप्लिकेशन कर दिया जाता है। थ्री फोर का एलसीएम ट्वेल्व आएगा। अब देखिए इधर लिखा है टू अपॉन थ्री। अपना ऑब्जेक्ट ये है कि सबसे पहले डिनोमिनेटर में सेम नंबर लाना। इधर थ्री लिखा है या फोर लिखा है, सेम नंबर आपको लाना है। तो सेम लाने के लिए क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे। इधर थ्री लिखा है तो ट्वेल्व करने के लिए कितने का मल्टीप्लाई किया जाए, ट्वेल्व लाने के लिए आपको multiply by four numerator and denominator, नीचे फोर आ जाएगा। और ये फोर कैसे मा-, मालूम हुआ आपको कि फोर का मल्टीप्लाई करना पड़ा? ये थ्री है ना, थ्री का डिवाइड कर दो ट्वेल्व में, थ्री का डिवाइड ट्वेल्व में करेंगे तो फोर बार होगा, इसका मतलब फोर का मल्टीप्लाई इसमें करना पड़ेगा। यानी जितनी बार डिवाइड होता है एलसीएम में उतने ही डिजिट का मल्टीप्लाई न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर में किया जाता है। तो यहाँ आपका एट हुआ और फोर थ्री या ट्वेल्व, एट अपॉन ट्वेल्व आ गया। अब इसी प्रकार से थ्री अपॉन फोर इसमें भी नीचे ट्वेल्व करना है, तो अब थ्री अपॉन फोर को सिंप्लीफाई करेंगे। अब फोर का डिवाइड ट्वेल्व में करेंगे तो थ्री टाइम्स थ्री बार गया, तो इसका मतलब इसमें multiply by three numerator and denominator, ऊपर नाइन और नीचे आपका ट्वेल्व। अब देखिए आपका फर्स्ट नंबर है एट अपॉन ट्वेल्व और सेकंड है नाइन अपॉन ट्वेल्व। अब इनके बीच में कितना RATIONAL NUMBER होगा, यानी पॉइंट में आएंगे कुल मिला के, तो eight upon nine, eight upon twelve और नाइन अपॉन ट्वेल्व के बीच में कोई RATIONAL NUMBER फाइंड नहीं हुआ। आप इसमें पहले टू का मल्टीप्लाई कर दीजिए, यहाँ भी टू का मल्टीप्लाई कर दो, तो ये आपका सिक्सटीन अपॉन ट्वेंटी फोर, इधर एटीन अपॉन ट्वेंटी फोर। अब इनके बीच में RATIONAL NUMBER कितने हुए, सेवनटीन और उसके बाद एटीन आपका लिखाइए। तो कुल मिला के इन दोनों के बीच में जो RATIONAL NUMBER है ओनली वन प्राप्त हुआ। अब इसके बाद सिक्सटीन अपॉन ट्वेंटी फोर और एटीन अपॉन ट्वेंटी फोर में मल्टीप्लाई पहले आपने टू का किया, आप आगे बढ़ जाइए थ्री का मल्टीप्लाई कर दीजिए, इधर भी थ्री का मल्टीप्लाई, तो इधर आपका फोर्टी एट हो जाएगा और इधर सेवेंटी टू हो जाएगा, इधर एटीन थ्री या फिफ्टी फोर और नीचे सेवेंटी टू। अब इनके बीच में स्टूडेंट कितने RATIONAL NUMBER होंगे, देखो फोर्टी एट के बाद forty nine, fifty, fifty one, fifty two, fifty three और फिर नीचे यहाँ लिख दो फिफ्टी फोर। फिफ्टी फोर तो है ही, फिफ्टी फोर तो आगे दिया ही है, तो forty nine, fifty, fifty one, fifty two, fifty three और नीचे अपॉन में लगा दो सेवेंटी टू। तो इनके बीच में RATIONAL NUMBER फाइंड कितने हुए, one two three four five. अब इससे आगे और भी RATIONAL NUMBER इनके बीच में फाइंड करना है तो आप इसमें फोर का मल्टीप्लाई कर सकते हैं। अगर इससे आगे और इनके बीच में RATIONAL NUMBER फाइंड करने हैं तो फोर के बाद फाइव का इसमें मल्टीप्लाई कर दीजिए और इसी ऑर्डर में आप आगे बढ़ते हुए चले जाएँगे। तो कुल मिला के आप जितने चाहें उतने RATIONAL NUMBER फाइंड कर सकते हैं। आप नेक्स्ट क्वेश्चन आपको बता रहा हूँ। Next question number five, question number five है आपका, how many integer, how many integer are there between फर्स्ट नंबर है minus four and minus three. तो देखिए minus four and minus three के बीच में कितने इंटीजर आएंगे। यहाँ लिखिए माइनस फोर और यहाँ माइनस थ्री। देखिए माइनस फोर से ग्रेटर नंबर क्या होता है, माइनस फोर और माइनस थ्री के बीच में आपको इंटीजर फाइंड करके लाने हैं। तो माइनस फोर और थ्री के बीच में आपका इंटीजर सिर्फ क्या होगा, ओनली जीरो। इन दोनों के बीच में केवल जीरो ही इंटीजर आएगा। सेकेंड पार्ट, सेकेंड पार्ट में आपका क्वेश्चन है सेवन एंड एट। तो सेवन और एट के बीच में इंटीजर ओनली जीरो होगा। ये आपका आंसर हो गया, इधर ये भी आंसर हो गया। अब देखिए एक बी क्वेश्चन आपको लिख रहा हूं, question six, question number six में देखिए, how many rational number, how many rational number can you find between number one minus four and minus three. देखिए इस क्वेश्चन में पूछा कि how many rational number can you find between minus four and minus three. इसका मतलब है minus four and minus three के बीच में कितने RATIONAL NUMBER फाइंड कर सकते हैं। तो देखिए minus four and minus three इनके बीच में इनफाइनाइट RATIONAL NUMBER फाइंड कर सकते हैं। इनफाइनाइट मीन्स होता है बहुत सारे, अनंत, जिनका कोई एंड नहीं है। इन दोनों के बीच में इनफाइनाइट इनफाइनाइट RATIONAL NUMBER find कर सकते हैं। आप कैसे, इस प्रोसेस क्या है उसका मैंने अभी आपको बताया। पहले आप इसमें टू का मल्टीप्लाई कर दीजिए, इधर भी टू का मल्टीप्लाई कर दीजिए, फिर RATIONAL NUMBER आप लिख सकते हैं। फिर उसके बाद थ्री का मल्टीप्लाई कर दीजिए, फिर इसमें भी थ्री का मल्टीप्लाई न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर में। तो कुल मिला के ऐसे आगे बढ़ते जाएँगे तो इनफाइनाइट RATIONAL NUMBER find कर सकते हैं। तो स्टूडेंट आज जो है RATIONAL NUMBER find करना बताया मैंने। अब आगे इस वीडियो में एब्सोल्यूट वैल्यू कैसे फाइंड करते हैं उसको सिंपल मेथड से आपको सॉल्व करके बताएँगे। Thank you.